दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ trading के बारे में कि trading या फिर आपकी नॉर्मल जॉब। अब काफ़ी लोग कहेंगे नॉर्मल जॉब के बारे में क्या बातें करना चाहोगे। मैं बताना चाहूँगा कि किस तरीके से यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, स्पेशली इंडिया और पूरे वर्ल्ड के अंदर। अगर आप जॉब्स को लेकर ज़्यादा मोटिवेट हो तो, तो ये वीडियो आप लोग देख लेना, आपको क्लियर हो जाएगा। और मैं यहाँ पे किसी को डिमोटिवेट करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, मेन है ट्रू रियलिटी जानना। अगर आप 1950 वाला दौर देखेंगे तो वो एक अलग दौर था, और आज अगर आप 2024 देखेंगे तो वो एक अलग दौर है। यहाँ पर काम करने का तरीका भी अलग होगा, यहाँ पर आपका माइंडसेट भी अलग होगा, तभी आप सर्वाइव कर सकते हो। आप 1950 वाले माइंडसेट के साथ में 2024 में सर्वाइव नहीं कर सकते, ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए। और ये वीडियो आपको कुछ डार्क रियलिटी एक्सप्लेन करने वाला हूँ जो आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखो, प्लान क्या होता है? प्लान ये रहता है कि हम लोगों को क्या करना है। मान लीजिए आपके पेरेंट्स हैं, नॉर्मल पेरेंट्स की बात की जाए तो 1960 से लेकर या फिर 1980 के बीच वाले जो पेरेंट्स हैं, उन पेरेंट्स की बात की जाए तो उन लोगों ने वो चीज़ें भी देखी है कि किस तरीके से देश आज़ाद हुआ, उस पर्टिकुलर टाइम पर उनको क्या-क्या प्रॉब्लम देखने के लिए मिली। ठीक है, कॉमन सी बात आती है, देश आज़ाद होने के कुछ समय तक के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हुई, जहां पर फैमिलीज को सर्वाइव करना बहुत मुश्किल काम था। उन्होंने वो चीज़ भी देखी कि भुखमरी क्या होती है, लोगों के पास खाना नहीं था, लोगों के पास पैसे नहीं थे, लोगों के पास बेसिक नीड्स जो हुआ करती थी वो भी काउंट नहीं हुआ करती थी। तो उस जगह पर उन लोगों ने क्या चीज़ें देखी, यहाँ पर उन लोगों ने देखा कि जो भी लोग गवर्नमेंट के साथ काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट के साथ कौन-कौन से काम कर रहे हैं, लाइक कह सकते हो ठेकेदार लोग जो हुआ करते थे, जो लोग बड़ी-बड़ी जमीनों के ठेके लेते थे और आम जनता से काम करवा के पैसा कमा के जनता से गवर्नमेंट को पे करते थे और उसके बीच में कमीशन खाया करते थे, वो लोग हुए। वो लोग जो गवर्नमेंट के लिए लाइक नौकरी करते थे वो सहूलियत के साथ जी पाए उस भुखमरी के टाइम में भी, क्यों? उनको एक बेसिक लाइक कह सकते हो सैलरी गवर्नमेंट की तरफ से प्रोवाइड की गई। या फिर वो लोग जो गवर्नमेंट के अंदर थे वो लोग बहुत ही खुशी के साथ उस समय भी अच्छे से रहे और अभी भी वो अच्छे से ही रहते हैं। तो ऐसी कंडीशन देखने के बाद में उनको एक पिक्चर तो क्लियर हो गई कि मालिक अगर हमारे बच्चे गवर्नमेंट के लिए काम करेंगे तो कभी अगर ऐसी प्रॉब्लम बनती है तो उस पर्टिकुलर कंडीशन में गवर्नमेंट अपने एम्प्लॉयज को, अपने लिए काम करने वाले लोगों के लिए, और जो गवर्नमेंट में लाइक कह सकते हो जो लाइक पॉलिटिशियंस वगैरह हैं उनकी बात की जाए तो इन लोगों की मदद ज़रूर करेगी गवर्नमेंट अपने फंड से। तो ये पिक्चर थी सबसे पहले जब स्टार्टिंग की गई कि भाई गवर्नमेंट जॉब का क्या सीन है। आज के टाइम पे गवर्नमेंट जॉब की मैं बात करना चाहूँगा। अगर आप हायर लेवल की जॉब्स की बात करें गवर्नमेंट में, वो चीज़ अलग होती है, वो पैशन वाली चीज़ होती है और उस जगह पे जो इंसान पहुंचता है उसके लिए ये बड़ी प्रॉब्लम नहीं आती। ठीक है, उसके पास इतनी बुद्धि होती है कि वो पैसे को कैसे कमाना है उसको पता हो। ठीक है, उन लोगों की बात छोड़ दी जाए। बट अगर मैं लोअर लेवल की बात करूं गवर्नमेंट जॉब के अंदर, तो आप देखोगे रेलवे के अंदर हो गया, आप देखोगे यहाँ पर बहुत सारी ऐसी जॉब्स होती हैं जिनकी एक सैलरी रेंज होती है। सैलरी रेंज क्या होती है? थर्टी थाउजेंड से लेकर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। और मैक्सिमम लोग जो यहाँ पर ये लोग काम कर रहे हैं, ये लोग कौन होते हैं? ये लोग वो होते हैं जिनका मेन इंटेंशन क्या होता है? सेफ्टी। क्यों सेफ्टी? बिकॉज आज भी उनकी फैमिली में ये पिक्चर बनाई जाती है कि गवर्नमेंट जॉब का मतलब होता है सेफ्टी, जबकि ना तो आज के टाइम पे गवर्नमेंट एम्प्लॉय सेफ फील करेंगे। क्यों फील नहीं करेंगे? ना तो उनको कोई पेंशन मिलती है, पेंशन फंड कटता भी है, वही पेंशन फंड कहाँ लगता है मैं वो सारी बातें आपको एक्सप्लेन करूंगा। और इस तरीके से आप एक बहुत अच्छी पिक्चर क्रिएट कर सकते हो कि मुझे गवर्नमेंट जॉब की तरफ जाना चाहिए या फिर मुझे खुद की स्किल्स पे ध्यान देना चाहिए। सबसे कीमती चीज जो है ना वो स्किल्स है। कमाल की बात है, हमारे कॉलेजेस में जो टीचर पढ़ाते हैं उनके पास भी कभी-कभी इस चीज़ की कमी होती है। सोचने की बात है, अगर आपको पैसा कमाना है और आप अपने टीचर से पूछ रहे हो कि पैसा कमाना है और कमाल की बात है उस इंसान पे खुद पैसा नहीं है, तो किस तरीके से आप उस स्किल को वहां से सीख सकते हो, तो ये भी आपको समझना होगा। तो यहाँ पे कुछ पिक्चर क्लियर करते हैं, काम कैसे होता है। अगर आप जॉब करना चाहते हो, देखो मैं किसी को बुराई नहीं कर रहा हूँ, जॉब करना चाहते हैं जॉब करें, किसी को trading करनी है तो trading करें। अब trading की बात की जाए, काफ़ी लोग कहेंगे trading बिजनेस थोड़ा रिस्की है, मैं कहता हूँ जॉब ज़्यादा रिस्की है। trading बिजनेस में पैसे की ज़रूरत होती है, जॉब के अंदर पैसे की भी ज़रूरत पड़ेगी आपको, अपने टाइम की भी ज़रूरत पड़ेगी आपको, प्लस आप सुबह से लेकर शाम तक के अपने टाइम को बेचकर जो पैसा कमाओगे उसी पर आप सर्वाइव करोगे। trading की बात की जाए तो trading में क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, मैं सारी चीज़ें यहाँ पे खोल के बता देता हूँ, जिससे कि एक आम आदमी को ये पिक्चर क्लियर करने में आसानी हो जाए कि मुझको trading की तरफ जाना चाहिए या फिर मुझे चुपचाप अपनी नौकरी करते रहना चाहिए। मैं यहाँ पे कुछ डिफरेंस क्रिएट कर देता हूँ। डिफरेंस क्रिएट कैसे करता हूँ समझो। आपने स्टार्टिंग की, आपने टेंथ क्लास से स्टार्टिंग की। टेंथ क्लास में आपको आपके पेरेंट्स ने क्या बोला, टेंथ क्लास में हाई मार्क्स लाओगे, इलेवेंथ क्लास में अच्छी जगह पे एडमिशन मिलेगा, आपको साइंस साइड मिल जाएगी या बायोलॉजी मिल जाएगी या कुछ भी मिल जाएगा। उस पर्टिकुलर कंडीशन के लिए आपको अच्छे मार्क्स टेंथ में लाने होंगे। टेंथ में आपने बोला बहुत अच्छे मार्क्स लाने, बहुत अच्छे मार्क्स लाने, बहुत अच्छा, कद्दू में तीर मारा, बहुत अच्छा। इलेवेंथ क्लास में आते आते क्या हुआ, बोला गया अब इलेवेंथ में अच्छे लाने पड़ेंगे और ट्वेल्थ में टॉप करना पड़ेगा या बहुत अच्छे मार्क्स लाने पड़ेंगे, क्योंकि उसके बाद में रास्ते बढ़ जाएंगे। रास्ते बढ़ जाएंगे क्या, कुछ डॉक्टर बनेंगे, कुछ इंजीनियर बनेंगे, कुछ आर्ट वाले साइड पे चले जाएंगे, लाइक डिफरेंट डिफरेंट जगह पर रास्ते बटने हैं। मैं आपको बोलना चाहूँगा, सबसे पहले तो बच्चे की एज ये होती नहीं है टेंथ क्लास में कि वो आइडेंटिफाई कर पाए कि मुझे बायोलॉजी लेनी है, मुझे साइंस लेना है। सिंपल सी बात है, पेरेंट्स को बस ये दिखता है कि भाई अभी के टाइम पर क्या दौर चल रहा है। दौर क्या होता है, कभी डॉक्टर बनने का दौर चल रहा होता है कि सबके सब डॉक्टर बन रहे हैं, कभी आर्मी में जाने का दौर चल रहा होता है, सबके सब आर्मी में जा रहे होते हैं, कभी इंजीनियर बनने का दौर चल रहा होता है, इंजीनियर बन रहे होते हैं। अभी के बात पर करूँ ना अगर मैं, अभी चल रहा है कि देश छोड़ के जाना है, पढ़ाई करो, यहाँ से निकलने के लिए स्कॉलरशिप कुछ भी करके बस यहाँ से निकल जाओ, और जहाँ पे भी जा रहे हो चाहे वहां पर आप कह सकते हो दुकान के अंदर काम कर लो, परचून की दुकान का। बट मेन चीज क्या है, परचून की दुकान का काम करने के लिए रेडी है इंसान, बट अपने इंडिया में स्किल्स पे काम करने के लिए रेडी काउंट नहीं होगा। सोचने की बात आती है ना। तो यहाँ पर हमें पता ही नहीं होता टेंथ क्लास में हमें करना क्या है। इलेवेंथ क्लास में आते आते, ट्वेल्थ क्लास में आते आते हम भी उस रेस का हिस्सा बन जाते हैं जहाँ पर मैं भी था कि मुझे ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स लाने हैं ताकि मुझे अच्छा कॉलेज मिल पाए, और बहुत अच्छी बात है, मिले ना मिले it's different point of view, ठीक है। और यहाँ आते आते बहुत सारी चीज़ें भी ऐड हो जाती है कि रिजर्वेशन है नहीं है, आपकी फैमिली बैकग्राउंड कैसा है। अब एक चीज़ सोचो ना मेरे भाई, मैं यहाँ लैपटॉप पे लेकर बैठा हूँ, ठीक है, मैं चार लैपटॉप लेकर बैठा हूँ, मेरे अकाउंट में बीस लाख का फंड पड़ा हुआ है, मैं यहाँ से trading कर रहा हूँ, तो वो कॉन्फिडेंस लेवल एक अलग फील करेगा। ये सच है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। दूसरा इंसान जो फोन है जिसके पास में अकाउंट में केवल और केवल दस हज़ार रुपये पड़े हुए हैं, भाई उसका कॉन्फिडेंस लेवल और उस इंसान का कॉन्फिडेंस लेवल जिसका बीस लाख का फंड पड़ा हुआ है अकाउंट में, डिफरेंस तो होगा ही होगा। वही चीज यहाँ पे आती है। एजुकेशन को सिलेक्ट करते हुए भी आपको ये बात ध्यान रखनी है कि आपको कॉन्फिडेंस किस चीज से मिलता है, पहले उस चीज पे ध्यान देना है। अब मान लीजिए आपको इंजीनियर बनना था, यहाँ पर प्रॉब्लम ये आती है कि हम लोगों को मैक्सिमम टाइम पता नहीं लग पाता हमें बनना क्या है। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो चालीस साल के हो जाते हैं, उन बेचारों को अब समझ में आता है यार मेरा तो मन ये करने का था बट मेरे पापा ने बोला मैंने ये कर लिया। अब यहाँ पे समझो ये ट्रैप जो था पूरा का पूरा हो गया, पूरा एक इकोसिस्टम बनाया गया है जिसके अंदर आपको बिठा के रखना है। कैसे, ट्वेल्थ क्लास करने के बाद में आपने प्राइवेट कॉलेज में अगर एडमिशन लिया तो आपके ऊपर ई एम आई का ऐड कर दिया जाएगा कि बच्चा नौकरी करेगा, नौकरी करके ई एम आई चुका देगा। ये पूरा का पूरा इकोसिस्टम है। अब इस इकोसिस्टम को ब्रेक कैसे कर सकते हो, यहां पर ध्यान रखना, यहां से स्टार्टिंग करो और ये जॉब वाली जगह तक ध्यान से समझना, यहां से स्टार्टिंग की और यहां तक आपके ऊपर प्रेशर डाला जाता रहेगा। टेंथ में पास करने के लिए, इलेवेंथ में पास करने के लिए, ट्वेल्थ में पास करने के लिए, एग्जाम देकर कंपटीशन पास करने के लिए, डॉक्टर इंजीनियर जहां पे भी आप बनने जाओगे, डॉक्टर बनने जा रहे हो तो वहां पे भी कंपटीशन होगा इंस्टीट्यूट के अंदर। उसके बाद डॉक्टर बनने के बाद या इंजीनियर बनने के बाद नौकरी में भी कंपटीशन होगा, प्लस प्रेशर भी होगा, प्लस ऐसा वर्क कल्चर होगा कि सुबह आठ बजे आप अपने घर से निकलोगे और शाम को आठ बजे आप अपने घर में आके एंटर करोगे। और गवर्नमेंट के तो अब रूल भी आ चुके हैं कि बारह घंटे तक भी काम कराया जा सकता है प्राइवेट कंपनी चाहे तो। तो बारह घंटे काम करने के बाद अगर आप दो घंटे का सफर भी मान लीजिए, वो उसमें काउंट नहीं होगा, तो चौदह घंटे आप दे चुके हैं अपनी पूरी, लाइक कह सकते हो पूरे दिन में से बचे कितने, दस घंटे। और दस घंटे में आपको क्या क्या करना है, सब कुछ करना है। आपको सोना भी है, खाना भी है, फैमिली को भी देखना है, सब कुछ उसी अंदर करना है। तो ये बात ध्यान रखिए, अगर आप इस वाले रास्ते पे जा रहे हो ना, तो ये वाला रास्ता आपको कुछ इस जगह पे लेके आ रहा है। और अच्छे से डाटा रीड कर लो, इंडिया में किस तरीके की कह सकते हो लाइक लोगों के साथ में कल्चर, वर्क, वर्क कल्चर कैसा है, आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, उसमें मुझे कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। और जो लोग जॉब कर रहे होंगे उनको ये बात समझ में आ गई होगी। अब बात आती है दूसरे तरीके की। दूसरा तरीका क्या काउंट होता है जो हम लोगों को बताया नहीं जाता, बताया क्या नहीं जाता। पहली बात तो ये समझिए, जैसे कि हम लोग काम कर रहे हैं, आप अगर मान लीजिए एसबीआई कंपनी में काम कर रहे हैं, एसबीआई बेसिकली कंपनी ही काउंट हुई, बैंक जरूर है वो कंपनी ही काउंट हुई, एसबीआई में काम कर रहे हैं, हम क्या करते हैं, एक साल, दो साल, तीन साल या चार साल, कुछ लोग तो चार चार साल लगे रहते हैं बैंक पीओ वगैरह एग्जाम्स निकालने में। चार साल की तैयारी करने के बाद में आपने क्या किया, चार साल बाद बैंक पीओ एग्जाम क्लियर किया, बहुत अच्छा। अब आपको सैलरी मिल रही है एटी थाउजेंड रुपीज़।
अब आपने अपने फ्यूचर को प्री डिफाइन कर लिया। प्री डिफाइन क्या कर लिया, मैं एसबीआई बैंक में काम करूंगा या करूंगी, एटी थाउजेंड से लेकर मेरी सैलरी ज़्यादा से ज़्यादा दो लाख तक भी जा सकती है, नो प्रॉब्लम, बहुत अच्छी सैलरी है। अब मेरी एज अगर मान लीजिए ट्वेंटी एट है, तो जब तक मैं सिक्सटी की नहीं हो जाता या हो जाती तब तक मैं एसबीआई में काम करूंगी। इट्स गुड, बहुत अच्छा। आपको ये भरोसा है कि एसबीआई जो शेयर है, एसबीआई जो कंपनी है ना, वो मेरे साठ साल बूढ़े होने तक चलेगी। पहला पॉइंट देखो, नोट करना जो मैं कहना चाह रहा हूँ, ये आपको भरोसा है। आपको ये भी पता है कि यहाँ से मेरी सैलरी आ रही है, इसका मतलब एसबीआई का बिजनेस ग्रो करेगा, ऊपर जाएगा, आपको ये भी भरोसा है। ठीक, आपको ये सारी चीज़ों पे भरोसा है। बट आपको जब ये बोला जाए कि एसबीआई के शेयर की वैल्यू अभी छह सौ रुपये है, आप क्या इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे? आंसर आता है नो। आपसे ये पूछा जाए कि क्या आप शेयर मार्केट में काम करना चाहेंगे, शेयर मार्केट को यही इंसान, जो इंसान एसबीआई के अंदर काम कर रहा है ना, वही इंसान जुआ बोलेगा। क्यों बोलेगा? क्योंकि उसको उस चीज़ के बारे में कुछ पता ही नहीं है। अगर कभी आपने स्टीयरिंग पे हाथ ही नहीं रखा है ड्राइव करने के लिए, तो कार चलाना आपको कैसे आ पाएगा मेरे भाई? वही चीज़ यहाँ है। एक्चुअल में ध्यान से देखा जाए तो आपको कार की सीट पे कभी बैठने दिया ही नहीं जाएगा। आपने चार साल अगर एसबीआई के शेयर, लाइक एसबीआई जो एक शेयर है, केवल शेयर मार्केट में लिस्टेड एक छोटा सा शेयर काउंट कर सकते हो, बैंकिंग सेक्टर का एक शेयर है बस, उसके लिए आपने चार साल का एग्जाम देने की प्रिपरेशन तो कर ली। अगर आप ये चार साल केवल और केवल financial freedom पाने के लिए अगर थोड़ी सी मेहनत करके ये समझ लेते हैं कि हमारा इकोसिस्टम वर्क कैसे करता है, देन डेफिनेटली वहां पर आप ज्यादा ग्रोथ कर सकते हो। एंड ये अस्सी हजार या दो लाख रुपए, ये जो सैलरी है ना, ये आप बेसिकली महीने में जो निकाल रहे हो, कभी ऐसा भी होगा कि दिन में भी निकालने की नौबत आ सकती है। ये बात दिमाग में बिठा लीजिए। 2024 में जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे, रूल्स एंड रेगुलेशंस पैसा कमाने के, वो 1950 वाले मत लगाइए, समझ रहे हो? थोड़ा सा ओपन माइंडेड बन जाइए, वरना आने वाले टाइम में आप देखोगे नौकरियां खत्म होती जाएंगी। ठीक, बड़ी से बड़ी कंपनीज जो हैं वो ऑटोमेशन की तरफ शिफ्ट हो रही हैं, और आम जनता को, जो जनता रिपीटिव वर्क करना चाहती है कि मैं बस बैठा रहूं या बैठी रहूं चुपचाप चुपचाप और काम होता रहे, तो मेरे भाई वो खत्म होने वाला है। आने वाले टाइम में बैंकिंग सिस्टम की बात करूं, बैंकिंग सिस्टम टोटली खत्म हो जाएगा ऑफलाइन से, सब कुछ ऑनलाइन, सब कुछ ऑनलाइन। और ये लोग जो यहाँ पर बैंकिंग में सोच रहे हैं कि भाई हम तो बैठ के केवल मशीन में एंटर कर लेंगे, हम तो केवल बैठ के यहाँ पे कॉपी को प्रिंट कर लेंगे, हम तो यहाँ पे पैसे गिन लेंगे, भाइयों दिमाग चलाइए। आप खुद अपने आप से पूछिए, अगर आप बैंक में ना होते तो आप कितनी बार बैंक जाते? पैसा निकालना है, क्या करना है, सब कुछ आज के टाइम पे ऑनलाइन है। तो ये बात ध्यान रखिए, आने वाले फ्यूचर में वो सारे सेगमेंट्स, वो सारी जगहें प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी आपके लिए जहां पर ऑटोमेशन लाया जा सकता है। ठीक, अब बात आती है trading की, क्या trading करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। आंसर बड़ा सिंपल सा है। अगर आपको लगता है कि भाई मुझे अपने टाइम को बचाना है, मुझे पैसे को मल्टीप्लाई करना सीखना है, ठीक, प्लस मुझे यहाँ पे अपनी नॉलेज, जो नॉलेज मुझे अचीव करनी है धीमे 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 वो बढ़ानी है, तो trading की तरफ कदम रखो। नहीं करनी है तो चुपचाप आप जो नौकरी कर रहे हो ना भाई वो करते रहो। मुझे आज तक मेरे द्वारा जो मैंने पढ़ा उसका कुछ भी यूज काउंट नहीं हुआ रियल लाइफ में पैसा कमाने के लिए, मुझे कुछ नहीं यूज हुआ, मैं सच बता रहा हूँ। जो भी मैंने डिग्री ली, कोडिंग की या जो भी चीज़ें की, वो चीज़ें मैं थोड़ा सा पैसा देकर ना दूसरे इंसान को वो अपने लिए करा सकता था, समझ रहे हो। तो ये चीज़ समझिए कि नौकरी के अंदर अगर आप काम कर रहे हो बहुत अच्छी बात है, नौकरी करो आप इनिशियल पैसा कमाने के लिए, उसके बाद में पैसे से पैसा कैसे कमाया जाता है इस चीज़ पर फाइनेंशियल कह सकते हो एजुकेशन पे इस पैसे को खर्च करो। अदरवाइज आप जिंदगी भर इस ट्रैप में लगे रहेंगे कि आप नौकरी जाएंगे, आपके पास पैसा आएगा, वो पैसा कहाँ जाएगा, आपके बिल्स पे करने में, और यही साइकिल चलती रहेगी। Step number one, step number two and step number three, ये साइकिल चलती रहेगी जब तक चलती रहेगी जब तक आप सिक्सटी नहीं हो जाते, सेवेंटी नहीं हो जाते, या आप ये नहीं कह देते भाई मुझसे ना हो पाएगा, समझ रहे हो। तो ये वाला ट्रैप बचना है तो क्या करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ डिफरेंट करना पड़ेगा। नाइन्टी फिफ्टी वाले रूल्स एंड रेगुलेशंस प्लीज यहाँ पर यूज मत कीजिए। आप चार साल पाँच साल अगर किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन में लगा सकते हो मेरे भाई, वो भी एक ऐसी कंपनी के अंदर जो शेयर मार्केट में लिस्टेड है। कॉमन सी चीज आती है, शेयर मार्केट में लिस्टेड एक कंपनी के लिए अगर आप लाइक इसकी बात करें, एक कंपनी के लिए अगर आप चार साल लगा सकते हो तो ऐसी ऐसी तो शेयर मार्केट में बीसों कंपनी रजिस्टर्ड हैं, उनमें काम करने में क्या दिक्कत है। आज अगर आपको लगा कि मैं एसबीआई में काम करना चाहता हूं तो मेरे भाई आप एसबीआई के शेयर में काम करो, पैसा वहां भी बनेगा। आपको लगता है मैं एचडीएफसी में काम करना चाहता हूं, नौकरी चेंज करना चाहता हूं, तो नॉर्मल वे में आप एसबीआई से शिफ्ट एचडीएफसी में इतना इजीली नहीं हो पाओगे। बट अगर हम अपनी बात करें, आज हम शेयर में एसबीआई के में काम कर रहे थे, अभी हम एचडीएफसी में काम करेंगे, कॉमन सी बात आती है। अब सीधी सी बात आती है, आपको ये बात समझनी होगी कि आपको नंबर ऑफ लाइक शेयर्स हैं उन पे ध्यान ना देकर क्वालिटी नंबर ऑफ शेयर्स पे ध्यान देना होगा कि मैं किस में अच्छा काम कर सकता हूं। जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था करेंसी में हम लोग क्या काम करेंगे, यूएसडी आईएनआर, ठीक। यूएसडी की न्यूज को एनालाइज करने की बात की गई थी और वो हो भी रही थी, बहुत प्रॉपर वे में काम किया जा रहा था। और इसी कारण आज की बात करें XAUUSD की जब मैं बात करता हूं तो यहाँ पे जो यूएसडी की न्यूज होती है उस यूएसडी की न्यूज के इंपैक्ट के साथ ही हम लोग गोल्ड को एनालाइज कर पाते हैं। तो आप समझ सकते हो कि नॉलेज कभी भी वेस्ट नहीं जाती। तो ये तो बात हो गई कि हमें करना क्या है, ठीक है। अब दूसरी बात आती है माइंडसेट चेंज करने की बात आती है, तो थोड़ा सा माइंडसेट चेंज कर देता हूं। देखो समझो, माइंडसेट चेंज करने की बात समझो मेरे भाइयों। सबसे पहली बात, आपने जॉब की, जॉब करके आपको क्या मिला, पैसा मिला। पैसा करने के बाद में आपने अपने बिल्स पे किए, करने के बाद में आपकी जो सेविंग थी वो आपने क्या की, उसको ना बैंक में रख दिया। देखो ध्यान से समझना, ये छोटा सा एक कॉन्सेप्ट है, बहुत ईजी है, बट समझ में नहीं आता कभी कभी लोगों को। आप ये काम कर रहे हो, आपने अपनी जॉब की, जॉब करके यहाँ तक का पैसा यहाँ आता है जो बचा कुचा होगा, अगर बिल्स पे करने के बाद में सेविंग बची वो बैंक में रख दी जाती है, ये चीज़ें आती है। अब क्या है, क्योंकि बैंक्स जानते हैं कि ये जो इंसान है ना, जो ये, ये जो लाइक ये इंसान है, इसको ना ट्रेन किया गया है किस चीज़ से, टेंथ क्लास, ट्वेल्थ क्लास, फिर बीटेक कर लेना, बीटेक में भी ये ट्रेन किया गया कि किस तरीके से एक अच्छे लाइक जॉब करने वाले एम्प्लॉय बने, यही तो क्रिएट किया गया। आपको कभी भी ये बात तो बताई नहीं गई कि मालिक पैसे से पैसा कैसे कमाया जाए, ये तो कभी बात बताई नहीं गई। ध्यान से देखो, आप खुद अपनी एजुकेशन पे देखो, मुझसे मत पूछो। ये चीज ध्यान से समझना कि यहाँ है प्रॉब्लम एक्चुअल में, अगर आप समझ जाओ तो। क्या इस इंसान को बेचारे को ये बातें बताई गई थी कि अच्छे एम्प्लॉय कैसे बनना है, और वो इंसान अच्छा एम्प्लॉय बनने के लिए अपनी जीत और मेहनत भी कर रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पर जो लोग बैठे हैं, जो चालू लोग बैठे हैं यहाँ बैंकिंग सिस्टम के अंदर, वो जानते हैं कि इस इंसान को ये बातें तो हम लोगों ने इकोसिस्टम में बताई नहीं, एजुकेशन सिस्टम में बताई नहीं, तो इस वजह से ये लोग जानते हैं कि ये इंसान नौकरी तो कर सकता है बट पैसे से पैसे नहीं कमा सकता। अब यहाँ पर गेम चेंज होगा। गेम क्या होगा, इस इंसान को ऑप्शन दिए जाएंगे, मालिक जो आपने पैसा बचाया ना उसको आप क्या करो, आप हमारे पास लाओ, आप एफडी कर दो, ठीक, आप हमारे बैंक में रख दो, हम आपको सेवन परसेंट का ना ईयरली लाइक ब्याज देते रहेंगे। आपको ये बातें बताई जाएंगी, आपको बहुत सारे ऐसे लाइक एस I P वाले प्लान बताए जाएंगे, आपको म्यूचुअल फंड वाले प्लान बताए जाएंगे, आपको इन्वेस्टमेंट प्लान्स की एकदम से छड़ी लगा दी जाएगी। आप कहोगे वाह रे वाह, बैंक वाले कितने अच्छे हैं, बट मेरे भाई वो अच्छे नहीं हैं, वो आपके लूप होल्स का फ़ायदा उठा रहे हैं। बिकॉज आपको आपके एजुकेशन सिस्टम में, एजुकेशन सिस्टम में बुक्स कौन ऐड करता है? गवर्नमेंट। गवर्नमेंट ही तो ऐड करती है। अब एजुकेशन सिस्टम में पैसे वाला चैप्टर तो ऐड ही नहीं किया गया ना कि पैसे से पैसे कैसे कमाना है। तो उस पर्टिकुलर कंडीशन में एक्चुअल प्रॉब्लम किसने की है? गवर्नमेंट ने। और गवर्नमेंट ये चाहती भी नहीं है। कैसे समझो, अगर पैसा जो है बैंक के पास नहीं होगा, यहाँ पर हमें पता होना चाहिए कि जो हमारी आरबीआई है वो एक सेंट्रल बैंक काउंट होती है और नीचे जो बैंक होता है उन लोगों को वो पैसा देती है। मान लीजिए एसबीआई है। अब सोचो अगर आप अपना पैसा एसबीआई के अंदर नहीं रखोगे और एसबीआई में पैसा नहीं होगा तो इंडिया की ग्रोथ कैसे होगी? आप कहोगे भाई मेरे पैसे से इंडिया की क्या ग्रोथ का सिस्टम। तो सोचो जो बड़े-बड़े लोग हैं, ठीक, ये लोग हैं, ये लोग पैसा लोन पे लेते हैं, ठीक, लोन पे लेते हैं या बिजनेस करने के लिए, आम आदमी भी हो कोई भी हो, एक छोटा सा बिजनेस करना हो, लोन पे पैसा लेता है। वो लोन लेने के लिए किसके पास जाएगा? दो जगह, दो जगह जाएगा। कहाँ पे जाएगा? एक तो गवर्नमेंट के पास जाएगा कि गवर्नमेंट कोई स्कीम दे, लाइक फ्री ऑफ कॉस्ट, यार मुझे कुछ दे दीजिए या ऐसा कुछ भी कर दीजिए, वो गवर्नमेंट को रोएगा। गवर्नमेंट पे इतना पैसा नहीं होता, गवर्नमेंट एकदम सारे पैसे थोड़ा ना छाप देगी। तो गवर्नमेंट क्या कहती है, काम करो आप यहाँ मत आओ, आप ना बैंकों के पास जाओ।
बैंक कहेंगे हमारे पास पैसा कहाँ से आएगा? पहला पैसा तो आएगा आरबीआई की तरफ से, दूसरा पैसा आएगा किसकी तरफ से? आप जैसे लोगों की तरफ से, जो सेवन परसेंट ईयरली के ब्याज के लालच में यहाँ पर पैसा रख देंगे। रखने के बाद क्या होगा, ये लोग क्या करेंगे, बारह से तेरह परसेंट के हिसाब से इस पर्टिकुलर इंसान को वो पैसा लोन पे दे देंगे और ये इंसान बिजनेस करेगा, ग्रोथ करेगा, जो भी करेगा उस ग्रोथ के साथ में आपका पैसा वापस करेगा तो ठीक, वरना अगर ये इंसान डूब गया तो उस पर्टिकुलर कंडीशन में आपसे एसबीआई या जो भी कंपनी है, मैंने किसी का नाम नहीं, मतलब सभी बैंक जो होते हैं ना, सब आपको पांच लाख तक की सिक्योरिटी देते हैं। आप अपने अकाउंट में दस करोड़ रुपए रख लीजिए, ठीक, अगर दस करोड़ रुपए एसबीआई ने इस इंसान को लोन पे दे दी और ये इंसान भाग जाता है तो एसबीआई खड़ी कर देगी अपने हाथ, कहेगी भाई ये तो पैसा लेके भाग गया, हम क्या करें। अब एसबीआई कहेगी मालिक जिसके पैसे थे उनको कैसे देंगे, तो उनको तो केवल पांच लाख रुपए देने हैं। तो ये पूरा का पूरा ना मेरे भाई एक इकोसिस्टम क्रिएट करके ऑलरेडी रखा हुआ है। अब इस इकोसिस्टम को ब्रेक करने की ताकत ना आप में है ना मुझ में है, बट इस इकोसिस्टम को समझ लेने के बाद अपने पैसे को प्रॉपर जगह पे घुमाने की ताकत तो हमारे पास है ना। सोचने की बात है। आप ये बात ध्यान रखिएगा, बैंक आपके पांच लाख तक के लिए ही जिम्मेदार होती है। आप कहोगे हमें तो पता ही नहीं, जब आप फॉर्म फिल करते हो उसके अंदर सारी बातें बता दी जाती है। क्लियर? आप कुछ कर लीजिए, आप दस करोड़ की एफडी करा दो या कुछ करा दो, एफडी का पैसा इन लोगों के पास घूमकर पहुंच जाता है, बात ध्यान रखिएगा। तो ये पूरा का पूरा इकोसिस्टम काउंट हुआ। अब आप इस इकोसिस्टम से बचना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं? ऑप्शन नंबर वन मैंने आपको बता दिया कि आप अपने पैसे को मैनेज करने के लिए एफडी करा रहे हो, म्यूचुअल फंड में लेके जा रहे हो, एसआईपी करा रहे हो, आप डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स ले रहे हो जो वो आपको बेचना चाहते हैं, बिकॉज आपके पास तो नॉलेज नहीं है। बट इन प्लान्स के थ्रू आप अमीर बन ही नहीं पाओगे। ये प्लान्स आपको अमीर बनाने के लिए बनाए ही नहीं गए हैं, बट बनाए किसने हैं सोचो, बनाए किन लोगों ने, जो लोग आपको उस पर्टिकुलर ट्रैप में रखना ही चाहते हैं। तो वो लोग आपको इस ट्रैप से निकालने के लिए ये ऐसे इक्विपमेंट्स आपको क्यों देंगे, सोचो। तो ये प्लान तो है ही नहीं। काफी लोग सोचेंगे कि भाई ये हमारी मदद कर रहे हैं, नहीं मेरे भाई, वो आपसे पैसा वापस अपने बैंक में लाने की कोशिश कर रहे हैं और बैंक वाले पांच लाख से ऊपर तक का, पांच लाख तक की बातों को कंफर्म करते हैं कि अगर हम लूट गए, बर्बाद हो गए तो पांच लाख का इंश्योरेंस है, और वो इंश्योरेंस भी आपसे ही काटते हैं कि भाई ये इंश्योरेंस पैसे कट रहे हैं एक्स्ट्रा, समझ रहे हो। तो ये सारा गेम होता है। अब आप यहाँ पे क्या करोगे, आप अपने पैसे से बोलोगे कि भाई मुझे काम करके दो, पैसा बोलेगा मुझे जाना कहाँ पर है। आपको ये बात समझनी है कि आप जिस कंपनी में काम कर रहे हो उस कंपनी के शेयर्स शेयर मार्केट में लिस्टेड हैं, ठीक। आपको ये बात समझनी है कि आप जो चीज़ खरीदने जाते हो, मान लीजिए आपने गोल्ड खरीदा तो गोल्ड भी शेयर मार्केट में ट्रेड होता है। आपको ये चीज़ समझनी है, आप सिल्वर खरीदने जाते हो, सिल्वर भी यहाँ पर ट्रेड होता है। सारी चीज़ें, आप जो भी चीज़ें खरीदने जाते हो मेरे भाई, आप एप्पल का फ़ोन खरीदने जाते हो तो एप्पल के शेयर्स भी शेयर मार्केट में लिस्टेड हैं। आप गूगल पे अपनी जीमेल आईडी बनाते हो तो उसके शेयर्स भी शेयर मार्केट में लिस्टेड हैं। आप डेल का लैपटॉप यूज़ करते हो तो डेल के शेयर भी शेयर मार्केट में लिस्टेड हैं। आप बेसिकली एलजी यूज़ करते हो, प्रोडक्ट कुछ भी यूज़ करते हो मेरे भाई, कुछ भी हो, आप लाइक क्रेटा कार यूज़ करते हो तो उसका शेयर भी यहाँ पे लिस्टेड है। आप महिंद्रा थार यूज़ करते हो तो उसका शेयर भी यहाँ पे लिस्टेड है। आप कुछ भी यूज़ कर रहे हो ना, कुछ भी, उसका शेयर शेयर मार्केट में लिस्टेड है। तो पहली बात तो अपना ये क्लियर कर लो कि शेयर मार्केट कोई गंदी जगह नहीं है। दुनिया की सभी बड़ी बड़ी कंपनी शेयर मार्केट में लिस्टेड है, तो मेरे भाई कुछ तो अच्छी बात होगी उसके अंदर। और आपको आम जनता को डराने के लिए ये बातें बताई जाती है कि शेयर मार्केट जुआ है, ताकि इन लोगों का प्लान जो है मैंने आपको समझाया कि आप कमाओगे, बैंक में पैसा रखोगे और ये लोग फिर से उस पैसे को कहाँ भेज देंगे, उन लोगों के पास भेज देंगे जो रिस्क लेने की कैपिटल रखते हो। कॉमन सी बात आती है, और फिर उन्हीं के लिए आप काम करोगे। सोचो कितना अच्छा प्लान है। मैं काम करता हूं एसबीआई में, अस्सी हजार रुपये कमाता हूं, इसमें से मेरे लाइक चालीस हजार बच जाते हैं। ध्यान से समझो गेम कितना अच्छा लगा ये। ये चालीस हजार मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, बैंक में रख दिया। एसबीआई में नहीं रखा, चलो किसी और बैंक में रख दिया, मैंने एचडीएफसी बैंक में रख दिया। ठीक, चलो जी हो गया। अब उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप, वो पैसा मेरा घूमकर बैंक में चला गया। अब सोचो यहाँ पर तो बात हो रही है बैंक्स की। अब यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पे लेता हूँ, मान लीजिए कोई कंपनी है, जैसे रिलायंस ले लेते हैं। रिलायंस कंपनी में आपने जॉब किया था, उसका पैसा भी सेम उसी तरीके से बैंक में चला गया। अब रिलायंस के जो मालिक हैं वो कहाँ जाते हैं, एचडीएफसी बैंक के पास, कि भाई मुझको सौ करोड़ का लोन चाहिए। ये सौ करोड़ हैं किसके, क्या ध्यान दिया आपने कभी? ये सौ करोड़ हैं आप ही के, जो इसी कंपनी में काम कर रहे थे। बस आपको अपने पैसे को ग्रो करना नहीं आया, बट इनको ग्रो करना आता है, तो इन्होंने यहाँ से बैंक से जाके आपका ही पैसा वापस लोन पे ले लिया। समझे इस गेम को? तो ये एक पूरा का पूरा एक इकोसिस्टम काउंट होता है, जिस इकोसिस्टम को आप ब्रेक नहीं कर सकते, बट इस इकोसिस्टम का फायदा उठा सकते हो। कैसे उठा सकते हो समझो, अगर आप रिलायंस कंपनी में वर्क कर रहे हो तो आप रिलायंस के अंदर या तो उसके शेयर्स में काम कर सकते हो, ठीक। अगर आप उसमें भी काम नहीं करना चाहते तो आप उसके ऑप्शंस में काम कर सकते हो, ठीक। ये दो चीजें आप ट्राई कर सकते हो। अब आप कहेंगे भाई मैं तो ये चीज़ों में काम नहीं कर सकता, मेरे रिलायंस मुझे पता नहीं लग पाता। आप क्या कर सकते हो, आप ऐसी चीज़ों में काम कर सकते हो। आपने देखा होगा आपके घर में क्या चीज़ रखी रहती है, गोल्ड रखा रहता है। आपके घर में क्या रखा रहता है, सिल्वर रखा रहता है। और अभी कह दो आप अपने घर में कि मैं खरीदने जा रहा हूँ, तो कभी भी कोई मना नहीं करेगा कि खरीदने के लिए जाना नहीं जाना है। तो आप इन जगह पे भी वर्क कर सकते हो, ठीक है। आप घर में बैठे बैठे, अपने ऑफिस में बैठे बैठे इन चीज़ों में भी ट्रेड कर सकते हो। और यहाँ से जो पैसा आए, लाइक गोल्ड में ट्रेड करके या कहीं पे भी ट्रेड करके जो पैसा आए, उसको आप क्या करो, उसको आप अपनी कंपनी के शेयर खरीदने में या जो भी अच्छे शेयर हों उन जगह पे पैसा लगाओ ताकि वो ग्रो करे। अगर आप पैसे के लिए ज़िंदगी भर काम करने वाले हो और आपने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया है तो कॉन्ग्रेचुलेशन। बट अगर आप उस सिस्टम को ब्रेक करके चाहते हो कि मेरा पैसा मैं कमाऊं, अभी पैसा नहीं है, मैं एग्री करता हूँ, इनिशियल पैसा मैंने कमाया, अब वो इनिशियल पैसा मेरे लिए पैसा कमा के दे और मेरा जो टाइम है उस टाइम को मैं यूज़ करूं, लाइक कैसे यूज़ करूं, घूमने फिरने में। यार लाइफ छोटी सी लाइफ होती है, टाइम पता नहीं लग पाता घूमने में फिरने में अपनी फैमिली के साथ में। तो ये कुछ कॉन्सेप्ट यूज़ कीजिए, या फिर इस टाइम को मैं यूज़ करूं दूसरे बिजनेस बिल्ड करने में, या फिर ये टाइम मैं यूज़ करूं लोगों की हेल्प करने में, या फिर ये टाइम मैं यूज़ करूँ अपने आप को अच्छा बनाने में। कॉमन सेंस की बात है। तो जिसको ये बातें क्लियर हो गई होंगी, आई विश अच्छा समझ में आ गया होगा कि क्यों आपको trading करनी ही करनी चाहिए। और देखो मैं फिर बोलना चाहूँगा, पेरेंट्स हमेशा यही कहेंगे शेयर मार्केट जुआ है, बिकॉज वो पेरेंट्स का जो मॉडल है ना आपका, वो नाइन्टी हंड्रेड प्लस वाला होगा, ठीक है, उन्नीस सौ वाला मॉडल होगा, तो वो कहेंगे ही कहेंगे। बट आज के टाइम पे जो भी पेरेंट्स है लाइक टू थाउजेंड वाले, भाई वो सबसे पहले बच्चा पैदा होता है ना, सबसे पहले एस I P करना चालू करते हैं कि ये पकड़ दो हज़ार रुपये महीने की एस I P करेंगे जब तक ये अट्ठारह साल का नहीं हो जाता। उनको एस I P की पावर पता लग चुकी है, ठीक है। अब ये दो हज़ार रुपये वो दे रहे हैं, वो मान लीजिए कंपनी में जॉब कर रहे हैं, वन लाख रुपीज़ का कमाते हैं, दो हज़ार दे रहे हैं, बट उनको ये नहीं पता कि एस I P का पैसा, जो पैसा है वो कहाँ इन्वेस्ट किया जा रहा है, समझ रहे हो। बट अगर आप ये चीज़ भी समझ जाओ कि कब इन्वेस्ट करना है, कब बेसिकली अपना पैसा निकालना है, देन आपको ये इन्वेस्टमेंट वालों की ज़रूरत ना पड़े, आप खुद ब खुद इतने सक्षम हो कि फाइनेंशियल डिसीजन ले पाए। इसको बोलते हैं फाइनेंशियल एजुकेशन। अदरवाइज आप जिंदगी भर काम करते रहिए, एस I P के थ्रू बीस हज़ार भी दे देंगे तो आपको शेयर मार्केट में आपका पैसा कहाँ लग रहा है आपको कभी भी पता नहीं लगेगा। सो आई विश कि क्यों एजुकेशन ज़रूरी है। और मैं तो बोलना चाहूँगा जैसे आप ज्योग्राफी, पॉलिटी, हिस्ट्री, लाइक ये साइंस एंड ये करंट अफेयर, ये तैयारी करने के लिए आप यूज़ करते हो, यहाँ पर एक टॉपिक ऐड कर लीजिए, पैसा। ठीक, ये पैसा कैसे कमाया जाएगा, पैसे से पैसा, क्लियर। इतना सा कॉन्सेप्ट यूज कर लीजिए, इन सब्जेक्ट्स के साथ साथ एक और ऐड कर लीजिए। ये सब्जेक्ट आपको इन सब्जेक्ट को जल्दी खत्म करने में मदद करेगा, मैं आपको ये चीज़ बोल सकता हूँ, क्योंकि पैसा होता है ना तब भी आप काम कर पाओगे। लाइक कोई भी लाइक तपती गर्मी में बैठकर पढ़ाई नहीं कर पाता मेरे भाई, एसी चलेगा तो वो पढ़ाई भी जल्दी होगी, माइंडसेट भी अच्छा रहेगा। ये बातें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है, ठीक है। सो आई विश यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होगी। अपनी राय ज़रूर बताना कि जो बातें मैं समझाना चाह रहा था कि आपको समझ में आया। कितने लोग अभी भी केवल जॉब पर डिपेंडेंट रहना चाहते हैं, या अभी भी किसी के माइंड में ये है कि trading तो भाई बुरी चीज़ है। एक्चुअल में मेरे भाई जॉब करके भी आप trading ही कर रहे हो, बस यहाँ आप क्या कर रहे हो, ट्रेड कर रहे हो अपने टाइम को पैसे के बदले। ठीक, यहां हम trading कर रहे हैं क्या, पैसे को पैसे के बदले, और हमारा जो टाइम है उस टाइम को हम दूसरी जगह पे यूज कर रहे हैं। Simple fundamental concept. I wish यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि जॉब के साथ साथ trading करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। आप अपनी राय ज़रूर दीजिए, मैं जानना ज़रूर चाहूँगा, ठीक है।